नमस्कार स्वागत है आपका हैप्पी लाइब चैनल में दोस्तों आज हम एकजीमा दाद और खुजली का इलाज बताएंगे बिलकुल नया है यूटूब पर पुराने तरीके तो बिफल हो चुके हैं कोई काम करता है थोड़ा बहुत यह बिलकुल नया तरीका है अगर आइडिया अपनाते हैं तो फैदा जरूर होगा पहले था तो लासुन हीर देते थे तो भी खलास हो जाता था दाद जैसे इनसान विकास किया है वैसे बीमारे भी विकास किया है वीडियो को पोर्या देखें और लाब उठाएं इसको तरीका बहुत असान है दुद्धी बलते हैं लवकी बलते हैं घी बुई बलते हैं गिया वीडियो को लाइक तो बनता है एक लाइक कर दें और शेयर भी करें लवकी के लत्ती को काट लेते हैं अच्छा है तो जड़ काट सकते हैं लेकिन इस लवकी को भी राना है हमने उपर के काटा है इतना कि इतना है कि इसका है जूस डेली पीना है लवकी का डेली यह नहीं तो अपते में दो तीन बार तो पीना ही है और बचाव क्या करना है कि चीज से ओभी बताते हैं अगर नुक्सा नुस्का आज माते हैं तो 100% डाल से छुटकारा मिल जाएगा इसमें लवकी के जड़ को जलाने जितना सरसो का तेल मस्टर्ड वाइल चाहिए तेल बार हो जाने के बाद उसमें लवकी के जड़ को डालना ही है इसको जलाके काला करना है डागदर यही मनाता है मरीज को ही आये बहुत तिन्यक्सान के दावा खाने के बाद भी दुबारा हो ही जाता है जो एक जिमा करो गए दुबारा हो जाता है तो बचाव के लिए देखिए क्या करना है चाय पीते हैं दुध वाला चाय नहीं पीना है और नमक ज्यादा नहीं लेना है मचली और दूद बिलकुल ना खाएं जो काजू खाते हैं लोग काजू नहीं खाएंगे और लवकी का जो घिया है उसका जूस किना ही किना है लवकी का जूस और ये डेली दू बार लगा लीजिए और ये जल जाने के बाद इसको शीशी के खाच के बोटल में लख लीजिए वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और सब्सक्राइब करें और शेर भी करें और दूसरों को भी फैदा हो वीडियो देखने के लिए धन्यबाद नमस्कार भीडियो प्रोडल में नमस्कार